अमर और मरीदु में एक मंदिर में चले जाते हैं वहाँ जाकर सभी अमन को समझाते भी नजर आती है इसके बाद अमन को एहसास हो जाता है कि वह मरूदु में के साथ शादी करने वाला है लेकिन दोस्तों तभी वहाँ पर रज़त और अहाना पहुंच जाते हैं जो अमन की को रोक देते हैं और जज़द अमय की खुशिया सिर्फ और जाते हैं जाता ने under अमन की शादी मरुण मैं से ही होगी जिसके बाद कहारी में बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग सा मोर देखने को मिलने वाला है क्योंकि अमन को अब कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिर वह अपने प्यार और यज़त में से किसे चुने तो आप सबको क्या लगता है इस लेटिस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें